हिंदी की उत्कृष्ट कहानियों की कड़ी में आज सुनिए Hindi Sahitya की वरिष्ठ लेखिका सुषमा मुनीन्द्र जी की लिखी हुई कहानी, इस रूट की सभी लाइनें व्यस्त हैं। तो शुरू करें कहानी, इस रूट की सभी लाइनें व्यस्त हैं। कोई एक सच फिर पूरी ज़िंदगी का प्रतिपादन बन जाता है। सम्मुख होकर बार बार बताता है, वही एक सच है। बाकी जो कुछ है पूरक है, भ्रम है, माध्यम है, उपक्रम है, उपाय है या इधर उधर से आती सूचनाएं हैं। बृहत्तर सच। जीवन के सम्मुख पत्रिका के विमोचन समारोह के छायाचित्रों से लबालब भरा खबर दैनिक समाचार पत्र फैला हुआ है। खबर के विकास की चतुर्दर्शी रही जीवनी छायाचित्रों में नहीं है। मेघ मिश्र से बोली थी, पत्रिका में साहित्य के लिए कुछ पृष्ठ रहेंगे ना? हाँ, एक कहानी, कुछ कविताएं, कुछ पुस्तक समीक्षा के लिए कम से कम छः पेज रखने हैं। साहित्य का मैटर मैं संभालूंगी। साहित्य संपादन में मेरा नाम जाना चाहिए। हम तुम रिटायरमेंट वाले हुए जीवनी, युवाओं को आगे आने दो। अस्सी के दशक वाली उसकी अदा में अब वो दम नहीं रहा, अन्यथा कहती, वानप्रस्थ आपको अर्पण हो, मैं फिट हूँ। तब तो जागृति को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। देखता हूँ। मेघ मिश्र इस तरह बोलने लगे हैं कि बात किसी नतीजे पर नहीं पहुंचती। विमोचन समारोह के छायाचित्र। हरी और नीली विद्युतीय झालरों से सजे मोरपंखी आभा दे रहे खबर के भव्य भवन, जिसके शीर्ष पर दैत्याकार अक्षरों में लिखा खबर एक दूरी से देखा जा सकता है, ने खबर के आधे पृष्ठ को घेर रखा है। जीवनी मेघ मिश्र के साथ निर्माणाधीन भवन देखने गई थी। मेघ मिश्र ने बताया था, कंप्लीट होने को है, अब खबर यहाँ से निकलेगा। अखबार से कोई इतना मालामाल हो सकता है? जीवनी को भवन एक अचंभा लगा था। इतनी बड़ी बिल्डिंग, सर मैं गुम हो जाऊंगी। मैं ढूंढ लूंगा। मेघ मिश्र ने उसे समीप खींच लिया था। वो दौर देख चुकी, बचपन पर पहुंची जीवनी पिट चुकी है। अच्छे दिनों की स्मृति फर्जी लगती है, फिर भी आस बाकी थी विमोचन समारोह में जाए और छद्म ही सही उस भव्यता की मालकिन होने का गौरव हासिल करे। साहस ना हुआ। अर्जन और परिमार्जन का सामना करने में हमेशा अड़चन हुई है। अब तो दोनों अच्छा डील डॉल लेकर खबर के मालिक नजर आते हैं। अगली तस्वीर में प्रदेश के वित्त मंत्री, जो मेघ मिश्र के सहपाठी रहे हैं, मेघ मिश्र के पिता खबर के संस्थापक स्वर्गीय वेणुगोपाल की तस्वीर को पुष्पमाला अर्पित कर रहे हैं।
मेघ मिश्र ने अनेक बार बताया है, सच लिखेंगे, सच दिखाएंगे। जैसे आदर्शवाद के साथ बाबूजी ने जब चार पन्नों वाला खबर शुरू किया था, यहाँ कोई अखबार नहीं छपता था। दिल्ली और इंदौर के स्टेल मतलब बासी अखबार मंगाए जाते थे। बाबूजी के संपादकीय लोग बहुत रुचि से पढ़ते थे। खबर के पाठक और प्रश्न बढ़ते गए। आज कई प्रांतों और कई कई शहरों से निकलने वाला सोलह पन्नों का खबर घर घर का अखबार बन गया है। अगली तस्वीर में वित्त मंत्री, सांसद, विधायक मेघ मिश्र, वित्त मंत्री व सांसद के मध्य खड़ी मेघ मिश्र की पत्नी राजकुमारी के हाथों में विमोचित पत्रिका है। राजकुमारी आयोजन समारोह में नहीं जाती थी या उसके अल्प शिक्षित होने के कारण मेघ मिश्र नहीं ले जाते थे, लेकिन खबर के नए भवन के उद्घाटन पर अर्जन और परिमार्जन को लेकर आई थी। पूछा था, तुम जीवनी हो? जी, अच्छा लिखती हो, मैं तुम्हारा कॉलम ज़रूर पढ़ती हूँ। जीवनी चकित थी, ये साधारण स्त्री खूबसूरत मेघ मिश्र की पर्सनालिटी को भ्रमित कर रही है। मेघ मिश्र अपने परिवार में एकदम पृथक नजर आ रहे थे। बाद में वो मेघ मिश्र से अपना अचरज कह बैठी थी, सर आप ऐसे फिट, ऐसे परफेक्ट हैं कि आपको टीन एजर अर्जन और परिमार्जन से जोड़कर देखने में मुझे कठिनाई हुई। क्यों? आपको अलग देखना सुविधाजनक लगता है। खुलकर कहो, आप जैसा हैंडसम मैंने नहीं देखा। जीवनी घबरा गई थी जैसे कोई भेद कह बैठी हो। मेघ मिश्र तबीयत से हंसे थे। इतना अच्छा कॉम्प्लीमेंट मुझे पहले नहीं मिला। मेघ मिश्र बहुत हंसते थे। अब विषाद छिपाने के कारगर उपाय के तौर पर ज़रूरत मुताबिक जब कभी हंसते हैं। बीतते बीतते कितना समय बीत गया है, बदलते बदलते क्या कुछ बदल गया है। उस कॉम्प्लीमेंट पर हंसने वाले पिछले माह बहत्तर के हुए मेघ मिश्र निढाल हो चले हैं। विजयी चेहरे वाली जीवनी वो नहीं रही जिसके लिए मेघ मिश्र कहते थे, तुम ऐसी मदहोशी हो कि फिर होश में रहने को जी नहीं करता। सन सत्तर का अंत और अस्सी का प्रारंभ। Shopping mall, multiplex, branded shop जैसी आधुनिकता के बावजूद ये शहर छोटा है। तब सचमुच छोटा था। लड़कियों वाली कल्पना मुलायमियत लिए हुए डायरी में गाहे बगाहे कविता या कुछ विचार लिखने वाली जीवनी शहर के किसी बिंदु में रहती थी। खबर का दफ्तर किराए की जगह पर था। वेणुगोपाल तुष्ट थे कि उनके इकलौते पुत्र मेघ मिश्र ने उनकी प्रतिभा को अपनाकर ऐसी योग्यता दर्शाई कि खबर सबसे अधिक पढ़ा जाने वाला अखबार बनता जा रहा है। खबर का साप्ताहिक स्तंभ इन दिनों बहुत चर्चित था। स्थानीय रचनाकार इस स्तंभ के लिए समसामयिक विषयों पर आर्टिकल लिखते थे।
जीवनी अपने व्यापारी पिता का स्कूटर गति से चलाते हुए खबर के कार्यालय आती, कविताएं या आलेख देकर चली जाती। छोटे शहर के अपने अपने चलन प्रचलन होते हैं। खबर के कर्मचारी उसकी तेज गति और अकेले निर्बाध आने को उसकी स्वतंत्र मिजाजी मानते थे। ऐसा स्कूटर भगाती है कि फरचंट लगती है। लेकिन मेघ मिश्र ने उसकी मेधा को पकड़ा। ये कविताएं और आर्टिकल कौन दे जाता है? कर्मचारी ने बताया, एक लड़की आती है सर। आए तो मेरे चैम्बर में भेजना। जीवनी को देख कर मेघ मिश्र देखते रह गए। आप जीवनी हैं? जी। इतना अच्छा लिखती हैं, मेरा अनुमान था कोई बड़ी उम्र की महिला होगी। घर में टेलीफोन है? जी। नंबर बताएं, ज़रूरत होगी तो आपको सूचित करूंगा। संपादक ने उसकी कलम के कमाल को परखा है, उसे दीवानगी हुई। कलम चलाकर ऊंचाई तक पहुंचना है। मेघ मिश्र को जीवनी की प्रतिभा ने प्रभावित किया, लेकिन सुंदरता ने ऐसा सुरूर में डाला कि उसका नंबर उन्हें कंठस्थ हो गया। अच्छा लिख रही हो, शहर में तुम्हारी चर्चा है, लोग मुझसे पूछते हैं जीवनी कौन है। बॉम्बे दिल्ली के बड़े अखबार में होती तो अच्छा नाम दाम मिलता। पीजी कर लिया, अब सोचा क्या करूं, थोड़ा लिख लेती हूँ। मैं टैलेंटेड लोगों को महत्व देता हूँ, खबर ज्वाइन करोगी? जी। सैलरी बोलो। जीवनी खबर में आई और खबर बन गई। मेघ मिश्र ने रविवारीय साहित्यिक परिशिष्ट उसके सुपुर्द कर दिया। अपने स्तंभ जीवनी की कलम में से वो ऐसी सार्थक बात लिखती कि पाठक कायल हो जाते। अच्छा वेतन, कैरियर, रुतबा, मेघ मिश्र की संगत, सेमिनार, कॉन्फ्रेंस, भ्रमण। तब दूरदर्शन नहीं था कि चैनल वाले बात को मुद्दा बनाकर चार बुद्धिजीवियों को जोड़कर बहस करा डालते, लेकिन बातें शायद अपनी ही ताकत से पुष्ट होती रहती हैं। खबर के लोग कहते, सर इस छिछोरी के साथ टाइम पास कर रहे हैं। सूत्रों से व्यापारी पिता को उसके रमण भ्रमण की जानकारी हुई। माँ ने धमाका कर दिया। जीवनी, मोहन मोहिनी का ड्रामा बंद करो, रागिनी ने तुम्हारे लिए अच्छा रिश्ता बताया है। माँ, लड़कियां कैरियर नहीं बना पाती क्योंकि वक्त बेवक्त उनके लिए दूल्हा ढूंढा जाने लगता है। शादी कर घर बैठकर मैं रागिनी दीदी की तरह सेठानी नहीं बनूंगी, अभी कैरियर बना रही हूँ। जीवनी खबर और मेघ मिश्र से पृथक कुछ नहीं सोच रही थी। मेघ मिश्र के जज्बे को आजमाने का यह मौका था। मेघ मिश्र ने उसे अपने कक्ष में बुलाया। उसने कहा, माँ ने मेरे लिए लड़का देखा है। कहाँ रहता है? शूट कर दूँ? मैं सीरियस हूँ। मैं भी। जीवनी तुम्हें खोकर मैं अपना उत्साह खो दूंगा। माँ कहती हैं और दफ्तर के लोगों का आशय है मैं छिछोरी हूँ, आप मेरे साथ टाइम पास कर रहे हैं। तुम जानती हो तुम मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो, मुझसे शादी कर लीजिए। ये रस्म ज़रूरी है क्या? माँ मुझे रुखसत करने को तैयार बैठी है। मेरा परिवार है।
मेरा परिवार सुनकर जीवनी को रंजिश हुई। सारे बंधन पार कर अनुशासित चरित्र दिखाने का ख्याल आया है। आज से मुझसे दूरी बनाकर चलें। नाराज ना हो जाना, सोचता हूँ। मेघ मिश्र सोचना चाहते थे, जीवनी सोचने नहीं दे रही थी। जीवनी सोचना चाहती थी, मेघ मिश्र सोचने नहीं दे रहे थे। दोनों बार बार पीछे हटे, आगे बढ़े। अब कोई तर्क नहीं। सम्मोहन भला लग रहा है। यदि ये अतिरेक है तो यही जीवन का अर्थ देगा। वे एक दूसरे के काम में हैं, एक दूसरे के हमदर्द। सोच लिया है, सचेतन होकर, पूरी तरह आत्मकेंद्रित होकर। जमाने में बड़े बड़े हंगामे होते हैं, फिर सब कुछ तरतीब और क्रम में आ जाता है। पा लेना है अपना अभीष्ट। जीवनी चकमा देकर घर से निकली। मेघ मिश्र ने इंतजाम बनाया। किराए पर एमआईजी का मकान लेकर जरूरी उपकरणों से सजाकर जीवनी के लिए बसेरा तैयार किया। गायत्री मंदिर में दंपति बन ऊटी में मंगल मनाकर सप्ताह बाद दोनों लौटे। जीवनी बंदोबस्त ठीक लगा? बहुत। ये एमआईजी नेमत है जहां मेघ मिश्र की निर्बाध संगत मिलेगी। खबर में पदवी बढ़ेगी, हक के साथ अपनी बात रखेगी, उसे दबाव बनाना आता है। ओनर बेचने को तैयार हो जाए तो चाहे जिस कीमत पर यह मकान मैं तुम्हारे लिए खरीदूंगा। मेरा ख्याल रखेंगे ना? हलफ उठाता हूँ। इस तरह मत देखिए, मर जाऊंगी। तुम्हारी इन्हीं अदाओं ने तो मुझे मार डाला है, वरना इतने लंबे समय तक मैं खबर से दूर नहीं रहा। देखूं घर और दफ्तर में क्या इक्वेशन बन रही है। खबर में मुझे अजीब सा लगेगा। आप दफ्तर जाते हुए मुझे ले लीजिएगा। लोग देखेंगे खबर की नई मालकिन आ रही है। जीवनी खुमार में थी। खबर को अपना सौ प्रतिशत दे मेघ मिश्र को गदगद कर अपनी सामाजिक हैसियत बनानी है। द्वितीया है लेकिन मेघ मिश्र की पत्नी है। उनके साथ कार में बैठकर दफ्तर जाएगी। फुसफुसा कर छिछोरी कहने वाले एम्प्लॉई बा अदब बा मुलाहिजा नज़र सीधी वाले अनुशासन के साथ नई मालकिन का अदब बजाएंगे। लेकिन पाँच दिन हो गए, वंचित सी पड़ी थी। टेलीफोन नहीं था जो मेघ मिश्र से न आने का कारण पूछती। खबर में क्या माहौल होगा, इस झिझक में दफ्तर नहीं गई। बदला हुआ माहौल मानसिकता को बहुत बदल देता है। बदली हुई मानसिकता के साथ मेघ मिश्र रविवार को आए। चेहरा बताता था दमन चक्र से गुजरे हैं। असहज हुई लेकिन पूछा, क्या हुआ? खबर में बहुत काम था, बोर होती पड़ी हूँ, मैं मदद कर देती। जीवनी, तुम दफ्तर नहीं आओगी। क्यों? तुम अब मेरी पत्नी हो, मैं नहीं चाहता एम्प्लॉई की तरह दफ्तर में बैठो। ज़रूरी मैटर तुम्हारे पास भेजता रहूँगा। तुम घर से काम करके दोगी, पैसे की कमी नहीं होने दूंगा। पैसा सब कुछ नहीं होता, जॉब सेटिस्फेक्शन भी कुछ होता है। मैं स्पून फीडिंग नहीं करूँगी।
जानती तो हो बाबूजी उसूल के पक्के पुराने आदमी हैं, सच लिखेंगे सच दिखाएंगे वाले आदर्शवाद पर अड़कर बाबूजी ने बड़ा हंगामा किया। अर्जन परिमार्जन बाहर पड़ते हैं, वरना बाबूजी का कोप देख सहम जाते। सप्ताह भर की वंचना भूल कर जीवनी सदमे में आ गई। मेरे कारण आपकी इमेज बिगड़ गई। इमेज? मेघ मिश्रा से। अरे मैं परेशान रहा, तुम सोच रही होगी किस बेवफा को प्रियतम बनाया। इसलिए नहीं बनाया कि आप मेरी किलाबंदी करें, मैं दफ्तर जाऊंगी। माहौल ठीक होने दो, जो काम वहाँ करोगी वही घर पर करोगी। माहौल ठीक नहीं हुआ। मेघ मिश्र को अनुमान था कि कभी ठीक नहीं होगा, इसलिए घर और खबर में व्यस्त रहते हुए इधर मुआवजा जैसे प्रलोभन से जीवनी को बहलाने चौंकाने लगे। जीवनी का प्रथम प्रसव मेघ मिश्र ने ड्यू डेट के सप्ताह भर पहले नर्सिंग होम में रूम बुक करा दिया था कि रूम न मिलने जैसी बाधा न आए। आज कई नर्सिंग होम हैं, तब जिला अस्पताल और मात्र एक नर्सिंग होम था जो फुल रहता था। जीवनी सचमुच बहल जाती थी, बच्चा जन्मा नहीं है, रूम बुक। तुम मेरे लिए स्पेशल हो, तुम्हारी केयर के लिए एक नर्स तैयार रखूँगा। जीवनी कृतज्ञ, कृतज्ञता में माँ अक्षर का प्रचुर प्रयोग कर बच्ची का नाम मनोहारी मेघ मिश्र रखा। जीवनी मनोहारी मेघ मिश्र बहुत लंबा नाम है, डिफरेंट है, जो सुनेगा याद रखेगा। मेघ मिश्र ने चाहत लुटाई थी, लेकिन जड़ीभूत मान्यताएं संस्कार उन्हें डराते थे। याद रखेगा और बहुत कुछ याद करेगा। उन्होंने स्पष्ट नहीं कहा हमारी लव स्टोरी को याद करेगा, लेकिन उनकी असहमत को जीवनी ने लक्ष्य किया। सहमति असहमति दाम्पत्य में होती है, लेकिन द्वितीय जो शब्द है वो सहमति असहमति को आक्षेप और प्रक्षेपण जैसा संश्लिष्ट भाव देने में निपुण होता है। जीवनी को तब और आज भी लगता है मेघ मिश्र सहमति असहमति एक मकसद के साथ बनाते हैं। मनोहारी के तीन साल बाद जागृति के पैदा होने तक जज्बा खोलकर मेघ मिश्र औपचारिक होने लगे थे। अपने हक और हैसियत को परिभाषित करती जीवनी माँ अक्षर की मोहकता से निकलकर ज अक्षर पर आ रही थी। उसने अपनी दूसरी बच्ची का नाम जागृति रखा। जागृति निष्कलुष हृदय और मनोहारी निपुण दिमाग वाली लड़की। दस साल पूरा करते करते मनोहारी ने लोगों के भाव अभिप्राय समझने की दक्षता ले ली। स्कूल से आते ही स्कूल बैग खोलकर प्रोग्रेस रिपोर्ट निकाली। माँ, मैम ने कहा है हर बार अपनी मदर से साइन कराती हो, इस बार पापा से कराना। तुमने क्या कहा? पापा हमारे साथ नहीं रहते, कभी कभी आते हैं। टीचर क्या बोली? तुम्हारे नाम के आगे मेघ मिश्र लगा है, ये खबर न्यूज़पेपर वाले मेघ मिश्र हैं क्या? मैंने यस कहा तो कहती हैं ओ गॉड, तुम उनकी डॉटर हो।
जीवनी की शिराएं उपशिराएं निष्क्रिय होने को थीं। वो न बेटियों को समझदार होने से रोक सकती है, न उन सूचनाओं को जो इन्हें कहाँ कहाँ से मिलेंगी। जीवनी को सुस्त देख जागृति को लगा मनोहारी ने कुछ गलत कह दिया है। उसने बात संभाली, माँ, पापा हमारे साथ क्यों नहीं रहते? बहुत व्यस्त रहते हैं जागृति, देर रात तक प्रेस में काम करते हैं। इस बार आएंगे तो मैं नहीं जाने दूंगी। जागृति की मासूमियत पर जीवनी का दिल भर आया। मनोहारी फिर भी हड़ताली आचरण व्यवहार वाली है, लेकिन ऐसे खुलासे जागृति की मासूमियत पर कैसा असर डालेंगे? मेघ मिश्र के आगमन पर दोनों लड़कियां चीत्कार के साथ उनका स्वागत कर उत्सव जैसा माहौल बना देती थीं। इस बार जागृति ने प्रश्न से स्वागत किया, पापा आप हमारे साथ क्यों नहीं रहते? मेघ मिश्र को लगा ये प्रश्न नहीं एक आशंका है जिससे वे बचना चाहते हैं। बताता हूँ, पहले आइसक्रीम खाओ, Butterscotch my favourite. Ice cream देख दोनों लड़कियां भूल गईं मेघ मिश्र से क्या पूछना कहना है, जबकि जीवनी की मुख मुद्रा में फिक्र दिखाई दे रही थी। मेघ मिश्र ने पूछा, क्या बात है जीवनी? लड़कियां बड़ी हो रही हैं। बस यही बात है? प्रश्न करने लगी हैं। बच्चे अपने माता पिता से इतना जुड़े होते हैं कि मान कर चलते हैं उनके माता पिता नियम पालक हैं। ऐसे में लोग इन दोनों को भ्रम में डालें या भड़काएं तो ये परेशान हो जाएंगी, भावनात्मक रूप से खुद को असुरक्षित समझेंगी और इनका मनोविज्ञान उलझते उलझते इतना उलझ जाएगा कि ना अपना ध्येय स्पष्ट कर पाएंगी ना दूसरों को समझ सकेंगी। जीवनी इन्हें बहुत ममता दो। देती हूँ, ये अकेले मेरी ही जिम्मेदारी नहीं है। कोशिश करूँगा लड़कियों को अधिक समय दूँ। कोशिश के बावजूद मेघ मिश्र अपेक्षित समय नहीं दे सकते थे, क्योंकि पत्रकारिता का कोर्स पूरा करके अर्जन खबर में आ गया। ज्वाइन करते ही जीवनी का स्तंभ बंद कर रविवारीय अंक का काम अपने हाथ में ले उसने संकेत दे दिया, खबर को अपने कब्जे में लेगा। अपनी असामाजिक चेष्टा के कारण मेघ मिश्र प्रचंड होकर विरोध नहीं कर पाएंगे। खबर में अपना स्तंभ न देख जीवनी ने मेघ मिश्र को कॉल किया, न संडे इश्यू का मैटर भेजते हैं, न मेरा कॉलम छप रहा है। कॉलम नहीं छपेगा तो तुम्हारे अस्तित्व पर संकट नहीं आ जाएगा। खबर में पदवी मिलने की संकल्पना थी, लेकिन मान और मान्यता इस हद तक खत्म हो रही है कि स्तंभ पर प्रतिबंध। आप खबर के मालिक नहीं रहे या अर्जन का डर सताने लगा है? व्यस्त हूँ, बाद में बात करूँगा। नियमित उपस्थित देने वाले मेघ मिश्र अतिथि की तरह गाहे बगाहे आवाजाही करने लगे। अब टेलीफोनिक बात भी सुविधा असुविधा देखकर करेंगे। जीवनी को अपने लेखकीय क्षमता पर खेद हुआ। ये ना होती तो खबर से न जुड़ती, महत्वाकांक्षा न बनती, द्वितीया की वर्जनाओं से मुक्त एक अलग दाम्पत्य होता। नहीं जानती बेटियां समाज में किस तरह स्थापित होंगी, समाज इन्हें किस गिनती पर रखेगा।
किसी गिनती में नहीं। परिवार के अनुक्रम में वे कोई स्थान नहीं रखती, इसीलिए मनोहारी और जागृति अर्जन के विवाह में शामिल नहीं की गई। मेघ मिश्र मिठाई मेवे के पैकेटों से लदे फंदे आए थे। जीवनी अर्जन के तिलक की मिठाई खाओ। मनोहारी ने चीत्कार के साथ प्रसन्नता जाहिर की, अर्जन भैया की शादी में मैं बहुत एंजॉय करूंगी। मैं भी, जागृति ने अनुमोदन किया। मुझे बहुत सारी ड्रेसेस चाहिए, हर इवेंट पर अलग ड्रेस पहनूंगी। मैं भी, जागृति ने पुनः मनोहारी का अनुमोदन किया। आज हम खूब शॉपिंग करेंगे, कहते हुए मेघ मिश्र सेफ गेम खेलने वाले चालाक खिलाड़ी लग रहे थे। जीवनी कटुता से भर गई। बच्चियों को ऐसी उम्मीद न दिया करें जिसे पूरा नहीं होना है। यदि इन्हें कपड़े दिला रहे हैं तो शादी में ज़रूर ले जाएं। मनोहारी को लगा कटुता दिखाकर जीवनी परिधान खरीदने का अवसर खत्म कर रही है। बोली, माँ तुम पापा से बहुत लड़ती हो, पापा मुझे कपड़े चाहिए। जाओ जल्दी तैयार होके आओ। दोनों बहनें तैयार होने अपने कमरे में चली गईं। मेघ मिश्र ने जीवनी को निहारा। बहुत अच्छे मूड में आया हूँ, थोड़ा सब्र से बात करो। सब्र से ही बात कर रही हूँ। लड़कियाँ पूछती हैं हम लोग पापा के कोठी रोड वाले बड़े घर में क्यों नहीं रहते। अर्जन की शादी जैसा मौका है, इन्हें अपनी सल्तनत दिखाइए। ये भी तो जाने अर्जन और परिमार्जन इनके भाई हैं, पर वे इन्हें बहन। सुनो जीवनी, अर्जन या परिमार्जन या कोई और तुम्हें मनोहारी या जागृति को लेकर कुछ आपत्तिजनक कह देगा तो माहौल बिगड़ेगा। मुझे तुम्हारे स्वाभिमान की फिक्र है, इसलिए कुछ बातों को टालता हूँ। मानती हूँ मैंने कुछ गलती की है, पर ये दोनों आपके परिवार का हिस्सा है। ठीक है, इन्हें शादी में ले जाकर अपनी कवर स्टोरी का खुलासा कर देता हूँ। पुरानी बातें नए सिरे से सामने आएंगी, जिसका सामना हम दोनों को ही नहीं, मनोहारी और जागृति को भी करना पड़ेगा। उस दौर का घोर आशिक अच्छी दार्शनिक बातें कर रहा है। रोना नहीं चाहती थी, लेकिन जीवनी को तेज रुलाई आई। मेघ मिश्र ढीले पड़ गए। तत्परता से तैयार हुई मनोहारी को लगा माँ अवसर खत्म करके ही दम लेंगी। माँ तुम लड़ाई शुरू करती हो फिर रोती हो। जागृति ने अपनी सरलता में समरसता दी। पापा आप गंदे हैं, माँ को रुलाते हैं। बाजार से लौटकर तुम्हारी माँ का मूड ठीक करेंगे, आओ चलें। मेघ मिश्र दोनों लड़कियों का हाथ पकड़कर चले गए। मनोहारी और जागृति तैयारी में उत्साहित। उधर अर्जन का विवाह हो गया। यहीं से दोनों बहनों ने समझ लिया उन्हें समाज में खुलकर सम्मिलित नहीं होने दिया जाएगा। अभाव और असहायता से गुजरना होगा। हड़ताली स्वभाव के कारण मनोहारी प्रतिरोध पर उतरी। शांत स्वभाव के कारण अपनी नियति को स्वीकार कर जागृति अधिक शांत रहने लगी। मेघ मिश्र के आने पर चीत्कार मारकर स्वागत करने वाली मनोहारी अपने कमरे से नहीं निकली। हुलस कर गोद में बैठने वाली जागृति, दीदी प्रोजेक्ट तैयार कर रही है और मेरा कल टेस्ट है, कहकर तेज चाल से मनोहारी के पास चली गई। मेघ मिश्र ने जीवनी से पूछा, क्या हुआ?
समझने लगी हैं इनका दर्जा दूसरा है। तुम समझाती नहीं? अर्जन की शादी में नहीं जा सकी, इसलिए अपमानित हैं। मैं नहीं जानती थी अपने रूम में दोनों किस किस्म की बातें करती हैं, लेकिन थोड़ा बहुत जो सुन पाती हूँ उससे लगता है जागृति फिर भी सरल है, लेकिन मनोहारी आपसे मुझसे भी दूरी बनाकर चलना चाहती है। लड़कियों को इस माहौल से निकालना होगा जीवनी। मनोहारी स्कूल पास कर ले तो आगे की पढ़ाई के लिए उसे अच्छी जगह भेजना है। मुझे दोनों की फिक्र रहती है, मैं पूरा प्रबंध करूँगा। लेकिन मनोहारी चौंका रही थी। माँ, मैं होटल मैनेजमेंट का कोर्स करूँगी। इंतकाम लेना चाहती है कि अनैतिक आचरण करने वाली माँ को भर नींद सोने नहीं देना है। जीवनी सहमत ना हुई। हाउसकीपिंग सीखोगी और मीट के पीस करोगी। मेरी मानो तो जर्नलिज्म करो, अपना अखबार है। अर्जन भैया यहाँ का, परिमार्जन भैया जबलपुर का संस्करण संभाल रहे हैं। पापा से पूछ लो तो मुझे कौन सा पद देंगे? मैं चाहती हूँ तुम्हें पैतृक हक मिले। मुझे पत्रकारिता से नफरत है माँ, खबर ना होता तो हम तीनों की ज़िंदगी दूसरी होती। बहुत बड़ी और बहुत गंभीर बात सुनकर जीवनी अव्यवस्थित हो गई, जबकि जानकारी मिलने पर मेघ मिश्र ने सुख की सांस ली। मनोहारी को पत्रकारिता में लाकर प्रतिद्वंदी वातावरण नहीं बनाना चाहते थे। कामकाजी पुत्रों के समक्ष पिता की पसलियां भुरभुरी होने लगती हैं, जबकि वे तो फरेबी हैं। अर्जन जब तांडव करता है आगा पीछा नहीं देखता। अपनी रुचि के विषय पढ़ने चाहिए। मनोहारी का समर्थन कर उन्हें लगा एक आपदा का परिहार हुआ। मनोहारी के हैदराबाद चले जाने से जागृति ऐसी सुस्त रहने लगी मानो मनोहारी से संचालित होती थी। कोर्स की किताबें पढ़ती, कभी पुरानी पत्रिकाएं उलटती पलटती। कुछ पत्रिकाओं में जीवनी के आलेख और कविताएं थीं। माँ, अब तुम कविता नहीं लिखती? खबर में जाना छूटा तो सब छूट गया जागृति। चाहती थी मनोहारी जर्नलिज्म करे, तुम्हारे पापा से जिस लिमिट तक लड़ना पड़ता मैं उसे उसका हक दिलाती। बताओ कितनी उपेक्षा सहूँ, मेरी भी कुछ उम्मीद है, कुछ चाहती हूँ। जीवनी इस तरह हिलक कर रोई जैसे प्रतीक्षा कर रही थी कि कोई उसकी रचनाओं का उल्लेख करे और वो विषाद कह डाले। जागृति द्रवित हुई, माँ ने क्या किया पर छली गई हैं, इन्हें सहारे की ज़रूरत है। मत रो माँ, कहोगी तो मैं जर्नलिज्म करूँगी। तुम दोनों बहनें मेरी मानसिकता को नहीं समझोगी तो मैं हिम्मत खो दूंगी। जीवनी ने हिम्मत दिखाई। मेघ मिश्र मनोहारी के अलग स्ट्रीम में जाने से प्रसन्न हैं। अर्जन और परिमार्जन की सल्तनत सलामत रहे, इसलिए वे जागृति को भी पत्रकारिता से विमुख करने की चतुर कोशिश करेंगे। पहली बार हुआ जब मेघ मिश्र को सूचित किए बिना वो जागृति का एडमिशन पत्रकारिता में कराने हेतु जागृति को लेकर दिल्ली चली गई। मेघ मिश्र हताश, अर्जन और परिमार्जन पर पकड़ नहीं रही। मनोहारी और जागृति दूरी बनाकर चलती हैं। अब जीवनी तौहीन करने पर उतारू। जीवनी मुझसे पूछा तक नहीं। पूछती यदि आप सही फैसले करते। मनोहारी यहाँ सेटल होने आएगी नहीं, आप नापतौल कराते हैं, जागृति में मैं सहारा देखती हूँ।
जीवनी अपनी आगे की ज़िंदगी को तरतीब देना चाहती थी। मनोहारी ने सब बेतरतीब कर दिया। वो जयपुर के पांच सितारा होटल में साथ काम करने वाले सुलोचन के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रहने लगी है। जीवनी को ये जानकारी मनोहारी ने नहीं, जागृति ने मोबाइल पर दी। माँ तुम जाकर देखो दीदी क्या बेवकूफ़ी कर रही है। बिना सूचित किए आप पहुंची जीवनी को देख मनोहारी नहीं झिझकी, जबकि आंटी के लिए स्पेशल खाना लाता हूँ कहकर बुरी तरह झिझका सुलोचन भाग छूटा कि माँ बेटी सुविधा से जंग लड़ लें। मनोहारी पहनावे, भाषा, रहन सहन बेफिक्री से बिगड़ी हुई महानगरीय लड़की लग रही थी। वातावरण खामोश रहा। फिर जीवनी ने पूछा, क्या कर रही हो मनोहारी? किसी का घर नहीं उजाड़ रही हूँ। ये सच बार बार सामने आकर बताता है कि यही सच है। तमीज़ से बात करो। माँ, जिस लड़की के पापा खुदगर्ज, माँ किसी का घर उजाड़ने वाली हो, उसे इससे अच्छा क्या मिल सकता है? तुम्हें बताया या नहीं बताया, पर मैंने और जागृति ने अपना सर्कल में बहुत सहा है। अब मैं कमाने लगी हूँ, न तुमसे कुछ चाहिए न पापा से। मैं फ्री होकर जीना चाहती हूँ। न सुलोचन मुझ पर धौंस जमाता है, न मैं उस पर। ठीक जमेगा साथ रहेंगे वरना अलग। क्यों सताती हो मनोहारी? मैं मैट्रिमोनियल देखा करती हूँ कि तुम्हारी अच्छी शादी हो, लेकिन तुम तुम नैतिकता को फालतू मानती हो। नैतिकता एक दिन में फालतू नहीं हो गई है। मुझसे पहली पीढ़ी ने, बल्कि उससे पहली पीढ़ी ने धीरे धीरे इसे फालतू किया होगा। मैं जो हूँ, जैसी हूँ, समाज के सामने हूँ। मुझे जीने दो माँ। अब तक की संचित निराशा, अपमान, आत्मदया, घृणा, क्रोध, पक्षपात, अभिशाप, बोलते बोलते खुलकर बोली मनोहारी। और अभिशाप जैसा भाव रहा जब जीवनी का सिर झुक गया तो लंबी यात्रा के उपरांत अपने घर पहुंचकर भी झुका रहा। अपने एकांत में अपने सच के साथ अकेली पड़ी रही। तीसरे दिन डोर बेल में हरकत हुई। मेघ मिश्र होंगे, लेकिन इस शापित द्वार पर कभी न आने वाला रक्त पिपासु अर्जन था। अच्छा डील डॉल लेकर मालिक नजर आ रहा था। जीवनी मर्म भांपती इसके पूर्व वो भीतर आकर आराम कुर्सी में ऐसे आराम से बैठ गया कि कोई हिसाब पूरा करने आया है। मनोहारी की करतूत से हमारी बदनामी हो रही है। मेघ मिश्र ने भेद खोला या बातें अपनी अंदरूनी ताकत से प्रसारित हो जाती हैं। क्षार हो रही थी जीवनी, लेकिन दृढ़ता दिखाई। तुम उसे बहन नहीं मानते, तुम्हें फ़र्क क्या पड़ता है? क्योंकि उसके नाम के साथ मेरे पापा का नाम जुड़ा है। मेघ मिश्र लगाकर पापा को बदनाम करने की घटिया हरकत है। तमीज़ से बात करो। मैं छोटे मोटे संवाददाता, खासकर स्तंभ लेखिका से बदतमीजी से बात करता हूँ। मैंने किसी स्तंभ लेखिका को किसी अखबार से इतना फ़ायदा उठाते नहीं देखा। इस मिजाजी आदमी का द्वेष तो देखो, स्तंभ लेखिका।
इस मामले में अपने पापा से बात करो। वे नज़र मिलाकर मेरा और परिमार्जन का सामना करें, तुमने उन्हें इस लायक नहीं छोड़ा। घर में उनकी कुछ कदर इसलिए बाकी है कि उन्होंने इतना बड़ा अखबार खड़ा किया है। मुझे ये सब सुनने की आदत नहीं है, जाओ। सुनो, जर्नलिज्म करके जागृति मेरे अखबार में घुसपैठ करेगी तो उसकी बैरंग वापसी होगी। अर्जन झटका खाया सा उठा, जाते जाते कह गया, मेरी माँ चरित्रहीन होती तो मैं उनका गला दबाता या अपना। सच बार बार सामने आता है, जीवनी यातना में, लेकिन मेघ मिश्र नदारत। फिर पता चला बढ़ गए रक्तचाप के कारण अस्पताल में है। मनोहारी के क्रियाकलाप ने संघात दिया था या उस रक्त पिपासु ने बलवा किया। जीवनी उन्हें देखने अस्पताल जाना चाहती थी, साहस ना हुआ। उनका सेलफोन ऑफ। तीसरे दिन बात हुई। हाँ, डॉक्टर ने कंप्लीट बेड रेस्ट बताया है। घर वालों ने मोबाइल ऑफ कर दिया है कि डिस्टरबेंस ना हो। ठीक हूँ, टेंशन मत लो। पखवाड़े बाद आए मेघ मिश्र। चेहरे में उच्च रक्तचाप की शिथिलता बाकी थी। जीवनी उन्हें देखती रह गई। जागृति ने कभी कहा था, पापा हैंडसम और चार्मिंग लगते रहे होंगे, अब तुम्हारे अंकल लगते हैं। माँ, तुम बहुत यंग लगती हो, सचमुच उसके अभिभावक लगने लगे हैं। इन्हीं के लिए इतनी दीवानगी हुई थी कि फिर दीवानगी से आगे कुछ नहीं सोचती थी। जीवनी को ग्लानि हुई, मेघ मिश्र के लिए करुणा हुई। वो अपने एकांत में इतनी स्वतंत्र जरूर रहती है कि ग्लानि के लिए अररा कर रो ले। इन्हें वो एकांत न मिलता होगा जब आत्मविस्मृत में कुछ देर पड़े रहें। बीमार लग रहे हैं। बीमार था, तुम्हें देख लिया, फिट हो गया। मुझे फिक्र हो रही है। मैं सोच रहा था कैकई की तरह कोप भवन में पड़ी होगी। वो सुरूर और सुकून वाली सुंदर यामिनी थी जो इंतज़ारों के बाद आई थी। अर्जन के कटु प्रसंग को न जीवनी ने कहा न मेघ मिश्र ने पूछा। अब जो भी गति नियति बने, लेकिन जागृति का भविष्य बने। जागृति की शिक्षा पूरी हुई। पापा, मैं खबर ज्वाइन करूंगी। यही मामला था जिसके लिए मेघ मिश्र खुद को तैयार नहीं कर पा रहे थे। उन्होंने जागृति के शीश पर हाथ फेरा। मैं मैटर भेज दिया करूंगा, तुम घर से काम करोगी। पापा, पत्रकारिता के कुछ मायने होते हैं, मैं काम को काम की तरह करूंगी। शादी कब करोगी? धूमधाम से करूंगा। चालें अजमाते रहे हैं मेघ मिश्र। वो रक्त पिपासु हलफ उठाकर गया है। अब मेघ मिश्र धूमधाम से जागृति की शादी करने जैसा चकमा देकर इसे खबर से बेदखल करना चाहते हैं। जीवनी की शिराओं उपशिराओं में तेज झंझनाहट हुई। बंद कर दीजिए हमारे लिए सारे विकल्प। अर्जन और परिमार्जन मालिक, लेकिन जागृति को कोई हक नहीं। बताइए मेरी और मेरी बेटियों की पोजीशन क्या है?
अर्जन इसे एक्सेप्टेंस नहीं देगा। इस शहर में चार अखबार निकल रहे हैं, आपकी शक्ति चुक गई है तो जागृति दूसरे अखबार में काम करेगी। लोग हंसेंगे, मेघ मिश्र की बेटी बेगाने अखबार में चाकरी बजा रही है। हम खबर पर अपना हक नहीं समझ सकते, आप सामाजिक रूप से हमें स्वीकार नहीं कर सकते। जागृति अलग अखबार में काम करे तो आपकी प्रतिष्ठा डांवाडोल होती है। बता दीजिए कि हम क्या करें और क्या ना करें। डरता हूँ पत्रकारिता में लड़कियों के साथ कैसा कैसा सलूक होता है। उस सलूक को मैं भोग चुकी हूँ। होश खोने लगी है जीवनी। अप्रिय स्थिति में भ्रमित से दिखते मेघ मिश्र। जागृति ने बार बार दोनों को देखा। जानती है पापा कम आने लगे हैं, माँ कम बोलने लगी हैं, माँ रोती हैं, पापा निराश होकर लौटते हैं, माहौल बोझिल हो जाता है। लेकिन उसकी हाजिरी में लड़ाई जैसी लड़ाई शायद पहली बार हो रही थी। जागृति के पैर कांपने लगे। खुद को थोड़ा साध कर किसी तरह बोली, माँ चुप रहो ना। मेघ मिश्र आत्मरक्षा पर उतरे। जागृति घबरा रही है। जीवनी मैं और तुम भी जानती थी हमें प्रतिरोध झेलने पड़ेंगे। आपसे शादी की मेरी मति फिर गई थी। न करती, तुम्हारी बहन जी ने एक दूल्हा ढूंढ रखा था, मैं अपने ढर्रे पे लगा रहता। यही इल्ज़ाम बाकी था। माँ चुप रहो ना। अपने कमरे में बंद होकर जागृति ने परिदृश्य से खुद को विलग कर लिया। इल्ज़ाम पर मेघ मिश्र खुलकर बोले, इल्ज़ाम कहो या कुछ कहो, जीवनी हमारे समाज में समाजशास्त्र की जड़ें इतनी मजबूत हैं कि समाज के नियमों का पालन न करने वाले खुद से भी नज़र नहीं मिला पाते हैं। तुमसे शादी करके अपने घर में मैं जिस तरह सेकंड क्लास सिटीजन बनकर रहा हूँ, तुम्हें नहीं बताया कि तुम खुद को दोषी ना समझ लो। नहीं बताया राजकुमारी को कब रोते और अर्जन परिमार्जन को कब विरोध करते देखा है। बाबूजी ओरल कैंसर में गए, लेकिन हमारी शादी के बाद उन्होंने मुझसे जो दूरी बना ली थी कि मुझे लगने लगा है उनकी मौत का जिम्मेदार मैं हूँ। अंतिम दिनों में वे बेहद दर्द में थे, डरे हुए थे कि उनके न रहने पर मैं राजकुमारी को निकाल कर तुम्हें घर ले आऊँगा। उन्हें मौत का एहसास हो गया था, या यूं ही ठीक एक सप्ताह पहले मुझे अपने पास बैठा कर कहने लगे थे, मेघ, राजकुमारी मेरी जो सेवा करती है तुम देख रहे हो, मैं तुम्हें दूसरी शादी के जुर्म में जेल भेजता, लेकिन राजकुमारी में बहुत संयम है। इसने मेरे पैर पकड़ लिए थे कि बाबूजी जेल की बात कर बच्चों का भविष्य मत खराब करो। सुनो जीवनी, अर्जन और परिमार्जन का ख्याल कर बाबूजी चुप बैठ गए, वरना न खबर होता न मैं। सब त्यागी हैं, एक मैं ही अपराध किए बैठी हूँ। संभल गए मेघ मिश्र। थोड़ा मेरी स्थिति को भी समझो। मैं परेशान रहा, लेकिन यहाँ असर नहीं आने दिया कि हम जो भी थोड़ा बहुत समय साथ में बिताते हैं वो अच्छा बीते। तुम मानो ना मानो, मैं तुम्हें जागृति मनोहारी सबको प्यार करता हूँ। भर आया जीवनी का दिल। क्या है उसकी ज़िंदगी, वास्तविक या अवास्तविक, फरेब या भ्रम? अच्छा होता जो मेघ मिश्र से विवाह ना करती, ना बंधन होता ना अधिकार बोध। रखैल कहलाती, लेकिन स्वतंत्र होकर आज एक फैसला जरूर कर लेती कि अब मेरे दर पर मत आना।
जीवनी ने भीतर की नमी को दृश्य पर नहीं आने दिया। प्यार और भरोसा जैसे शब्द अब मेरे लिए अर्थ नहीं रखते, मुझे जागृति के भविष्य की फिक्र है। जागृति को देवलौंद संस्करण में रख दूंगा। जागृति देवलौंद चली जाए, मैं यहाँ अकेले प्रेत की तरह सिर पटकूंगी। तुम भी चली जाना, जागृति को सहारा देना होगा। डेढ़ घंटे की रोड जर्नी है, मैं आता रहूँगा। कार्य विभाजन पर सहमत हुई जीवनी। जागृति यहाँ अर्जन की नायब बल्कि खादिम बनकर रहे, इससे उत्तम है देवलौंद प्रस्थान। देवलौंद प्रस्थान। घर लॉक करते हुए, शहर छोड़ते हुए, खबर के भव्य भवन के सामने से क्रॉस होते हुए जीवनी असहायता से गुजरी। शहर में उम्र बीती है, इस भवन में सुनहरे दिन बिताए हैं। अब यह भवन ऐसा अभेद्य दुर्ग हो गया है जहां उसका ही नहीं जागृति का प्रवेश निषिद्ध है। देवलौंद की आबो हवा में जीवनी चित्त नहीं लगा पा रही थी, लेकिन जागृति अपने काम में चित्त लगाने की कोशिश करने लगी। बड़े मालिक मतलब मेघ मिश्र की उम्र अवस्था हो गई है, पीने भी अधिक लगे हैं, तो अर्जन सर सर्वे सर्वा हैं और जागृति वेतन भोगी सहायक। जैसे विभेद पर देवलौंद संस्करण के संपादक राधा मोहन कुचिया अक्सर चर्चा करते। जागृति प्रतिक्रिया न देती। उसने अर्जन और परिमार्जन को कम देखा, लेकिन मानती थी उन लोगों ने भी अपने समूह में धिक्कार सहा होगा जैसा उसने और मनोहारी ने। निर्दोष होते हुए भी दोनों कई मौक़ों पर निरीह हुए होंगे, कई प्रश्न रहे होंगे जिनका भद्र उत्तर न दे पाए होंगे। रहम बस इतना कि अपनी माँ से अड़चन कह पाए होंगे, जबकि वो और मनोहारी जीवनी से नहीं कह सकी। तुम्हारी अनैतिकता ने हम दोनों को तिक्तता दी है। बदलते बदलते स्थित मना स्थित इतनी क्यों बदल जाती है कि कुछ भी विश्वसनीय नहीं लगता। विश्वास नहीं होता। पापा के घर आने से घर में उत्सव का माहौल हो जाया करता था। अब बहुत कम आते हैं, उनका आना कितना औपचारिक हो गया है। कभी निर्बाध भीतर चले आते थे, अब झिझक कर बैठक में बैठते हैं, मानो भीतरी कमरों में जाना अशिष्टता होगी। माँ उनसे दूरी बनाकर जिस तरह बैठती हैं, लगता नहीं किसी जुनून से गुजर चुकी हैं। वो खुद भी पापा की उपस्थिति में ऐसी निष्क्रिय होने लगती हैं कि हाँ और ना के अलावा सारे शब्द डिलीट हो जाते हैं। मेघ मिश्र दिनों बाद आए। औपचारिक हाल समाचार पूछकर कहने लगे, इसी सत्ताईस को पत्रिका का विमोचन है। बाबूजी होते तो देखते उनकी विरासत पत्रिका प्रकाशन जैसी समूह ऊंचाई तक आ गई है। उम्मीदों से खाली हो चुकी जीवनी के भीतर का रचनाकार ललक कर जाग गया। साहित्य का मैटर मैं संभालूंगी, साहित्य संपादक में मेरा नाम जाना चाहिए। हम तुम रिटायरमेंट वाले हुए जीवनी, युवाओं को आगे आने दो, तब तो जागृति को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। देखता हूँ, जागृति संपादक मंडल में है, आएगी ही। जीवनी तुम्हें खास आना है, मैं गाड़ी भेजूंगा। मेघ मिश्र जानते थे जहाँ अर्जन हो जीवनी वहाँ नहीं आएगी। जीवनी जानती थी मेघ मिश्र के प्रलोभनों में अब दम नहीं रहा, लेकिन जागृति नहीं जानती थी अपनी कार लेकर कुचिया सपत्नीक आ पहुंचेगा।
जागृति जी चलिए। मेघ मिश्र की गाड़ी की प्रतीक्षा कर जागृति खिन्न हो चुकी थी, बोली, लौटते हुए बहुत रात हो जाएगी, देर रात तक जागती रहूं तो मेरा सिर भारी होने लगता है। कुचिया की पत्नी ने आग्रह किया, चलिए ना, मैं तो सिर्फ आपके कारण आई हूँ। कुचिया जी बोले, मैं रहूँगी तो आप कंफर्टेबल फील करेंगी। चली जाओ जागृति, जीवनी ने दबाव बनाया, बहुत बड़ा कार्यक्रम है, बहुत बड़ा कार्यक्रम। विद्युतीय मोरपंखी रंगों वाली मोहकता, सांसद, विधायक, अधिकारी, संपादक, शहर के बिग शॉट्स समारोह में उपस्थित थे। वित्त मंत्री के आते ही सर्वत्र तेजी आ गई। संचालन कर रहा परिमार्जन अतिथियों का नाम पुकारता। अर्जन अपने दो सहायकों के साथ समूह बनाकर अतिथियों को मंच तक ले जाता। मंच में खड़े मेघ मिश्र उन्हें उनकी नामित सीट पर बैठाते। वित्त मंत्री के ठीक बगल वाली कुर्सी खाली थी, जिसकी ओर संकेत कर अर्जन मंत्री जी से कुछ मशवरा कर रहा था। वो सहमति में शीश को जुम्बिश दे रहे थे। उन्हें मजमा लूटने का अच्छा अभ्यास है। कक्ष में सन्नाटा और माइक पर गूंज रहा परिमार्जन का स्वर। खबर परिवार के लिए ये अप्रतिम क्षण है। मैं अपनी माताजी श्रीमती राजकुमारी मिश्र, जिनका ममता भरा हाथ हमेशा हमारे सिर पर रहा, को मंच पर बुलाना चाहता हूँ। मंत्री जी अग्रणी पंक्ति में बैठी राजकुमारी को दोनों हाथ फैलाकर मंच पर जाने का संकेत कर रहे थे। आयोजन समारोहों में असहज हो जाने वाली राजकुमारी इस आकस्मिकता पर असहज हो गई। अर्जन और परिमार्जन ये बेवकूफ़ी दिखाने के लिए उसे बार बार निवेदन करके ले आए हैं। मुस्तैद अर्जन तेज चाल से राजकुमारी के पास आ गया। चकित राजकुमारी को अर्जन और समीप बैठी दोनों बहुओं ने घेर कर खड़ा कर दिया। मेघ मिश्र खुद को अनपेक्षित स्थिति में पा रहे थे। एकाएक लगा अपने नहीं, अर्जन और परिमार्जन के आयोजन में आए हैं। उन्होंने राजकुमारी को देखा, लगा बहुत दिनों बाद ठीक से देखा है और ये उनकी पत्नी नहीं, सिर्फ और सिर्फ अर्जन और परिमार्जन की माँ लग रही है। कुचिया दंपत्ति के साथ ठीक पीछे की पंक्ति में बैठी जागृति राजकुमारी को पहली बार देख रही थी। अशक्त, चकित, हड़बड़ाई सी राजकुमारी से उसे सहानुभूति हुई। अर्जन को देखा है पर समीप से पहली बार देख रही थी। अर्जन की दृष्टि जागृति पर। पापा से कहा था खबर में दोगले लोगों के लिए जगह नहीं है, पर पापा ने इसे देवलौंद भेज दिया। आज मौका है, तर्जनी तान ली। आगे की दो तीन रो वीआईपी और फैमिली के लिए हैं, पीछे बैठो। कौन है बेटा? राजकुमारी पीछे देखना चाहती थी, अर्जन ने देखने नहीं दिया। जीवनी की लड़की, कुछ लोगों की घुसपैठ करने की आदत होती है, चलो माँ। बेदखल होकर जागृति सभागार से बाहर निकल आई। लोकार्पित होती पत्रिका, वक्तव्य, तालियों, रात्रिभोज की व्यस्तता में कोई नहीं जानता था जागृति परेशानी में टहलती रही। चालक को इधर उधर ढूंढकर गाड़ी बुलवाई, छिप कर रोई, फिर मान लिया आज सब कुछ निशेष हुआ।
रात के तीन बज रहे थे। जीवनी जागृति की प्रतीक्षा में जाग रही थी। प्रोग्राम कैसा रहा जागृति? वहाँ अर्जन और परिमार्जन मेघ मिश्र के बेटे थे, मैं जीवनी की बेटी। शांत और स्थिर दिमाग वाली लड़की मनोहारी के तेवर में है। कुछ हुआ है, बताओ तो। हम मेघ मिश्र परिवार का हिस्सा नहीं बन सकते माँ। मैं सेकंड रो में बैठी थी। अर्जन भैया ने मुझसे कहा, ये जगह फैमिली के लिए है, पीछे बैठो। अर्जन की ये औकात? जानती थी, लेकिन आज अंतिम रूप से जान गई मेरी औकात क्या है। माँ, मेरा जी घबराता है। हम लोग खैरात की ज़िंदगी बहुत जी चुके हैं, यहाँ से चलो। कहाँ जाएंगे? जयपुर। दीदी कुछ आइडिया देगी, मैं जॉब ढूंढ लूँगी। हर कहीं अपमान, हर कहीं शर्मिंदगी, नहीं सहा जाता। जागृति के रोने में अनाथ भाव था। ऐसा रुदन तत्कालिक या सामयिक नहीं, वर्षों की विषमताओं का नतीजा होता है। टूटती गई है बच्ची। जीवनी की इच्छा हुई उसे करुणा देकर अपनी ग्लानि कम करे, लेकिन बार बार सामने आ जाता है सच। वो अभिभावक के आग्रह या अनुशासन के साथ जागृति को समीपता देने का साहस नहीं कर सकी। पूछ नहीं सकी खाना खाया कि भूखी हो। जागृति एकाएक उठी और अपने कमरे को भीतर से बोल्ट कर लिया। दूसरे दिन जागृति दफ्तर नहीं गई, अगले दिन भी नहीं। खबर जरूर मेघ मिश्र परिवार के यशोगान से भरा था। तस्वीरें ही तस्वीरें, तस्वीर में नहीं, जागीर में नहीं, जीवनी और जागृति की जगह कहीं नहीं है। मोहभंग, जीरो टॉलरेंस। न मेघ मिश्र आए न कॉल किया। पीकर टुन्न होंगे या खबर के मालिक और पत्रिका के प्रधान संपादक होने की खुमारी न टूट रही होगी। जयपुर जाने का फैसला सुनाकर इस व्यक्ति को नेस्तनाबूद करना जरूरी हो गया है। जीवनी मेघ मिश्र के सेल पर नंबर मिला रही है। सेल ऑफ कर रखा है या खुद कहीं भूमिगत हो गए हैं या संचार तंत्र साजिश में शामिल हो गया है। एक ही सूचना, इस रूट की सभी लाइनें व्यस्त हैं। अभी जो आपने सुषमा मुनीन्द्र जी की लिखी हुई कहानी सुनी, मुझे ऐसा लगता है वो कहानी ना होकर सजीव सचित्र वर्णन है विवाहित पुरुषों से विवाह करने वाली स्त्रियों के बच्चों के जीवन की विषमताओं का। आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। कल मिलेंगे फिर किसी ताज़ा तरीन कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।